पाठ नौमा किर्या किर्या दा अर्थ है काम इसलिए जिना शब्दातों किसे कामदा होना, करना, सैना, आधी बारे, काल सहत पता लगे, पंजाबी व्याकरन विच उना नू किर्या आख्या जान्दा है वेखो पड़ो अते समझो, अध्यापका जमाद विच पड़ा रही है, कुछ विद्यार्थी बड़े ही त्यानल अध्यापका दिगल सुन रहे हन, दो बच्चे पिछे बैठ के रोटी खा रहे हन, एक बच्चा बैंचते सिर रह के सौ रहा है बच्चे उपरोक्त वाका विच मोटे रंगीन शब्द कामदे होन जा करन बारे काल सहत पता लग रहा है, पड़ा आ रही है, सुन रहे हन, खा रहे हन, अते सौ रहे हन, किर्या शब्द हन किर्या दी प्रिभाशा, जेडे शब्दान तों किसे कामदे करन, जा होन बारे काल सहत पता लग उना नू किर्या आख देहन करता, अते करम विच अंतर करता, वाक विच कामकरन वाले नू करता, आख्या जन्द है, जिवें सुरिंदर गा रहा है, इस वाक विच सुरिंदर करता है, करम वाक विच जिस उत्ते कामकिता जावे उसनू करम आख्या जन्द है, जिवें नेहा सेब खा रही है, उप्रोक्त वाक विच्चों सेब करम है, किर्या दे पेद, किर्या दे दो पेद हन, अकर्मक किर्या, सकर्मक किर्या, अकर्मक किर्या, अकर्मक तो पाव है, जिमें करम तो बिना जिड़ी वाग विच करता था होवे पर करम ना होवे उसनु अ करमक किरया आख़ देहन जिमें मुंडा गा रहा है सा करमक तो पाव करम सहत हुंदा है जिड़े वाकाम विच किरया दा करम होवे उसनू सा करमक किरया आखदेहन जिमें मुंडा घीत गा रहा है कुड़ी पीजा खा रही है कुड़ी रसी टप रही है आओ दोहरा ये जिना शब्दा तो काम दे होन जा करन बारे पता लगे ता उना नू किर्या आख दे हन किर्या दो परकार दी हुंदी है अ कर्मक किर्या अते सकर्मक किर्या किसे वाक विच कम करनवाले नू करता आख देहन, जिस उत्ते कम कीता जावे उसनू करम आख देहन.